Hello friends, welcome to my channel study with Shilpi. Friends, हम लोग UGC NET exam के second paper geography, PGT geography and all upcoming geography exams की तैयारी कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज हम ज्योग्राफी में ज्योग्राफी के महत्वपूर्ण वन लाइनर क्वेश्चंस को पढ़ेंगे जो कि सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, म्यांमार की सीमा से सटे भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं? तो फ्रेंड्स, म्यांमार की सीमा से सटे भारतीय राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। यानी फ्रेंड्स, म्यांमार की सीमा से भारत के चार राज्य लगे हुए हैं जिनमें है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, गुजरात की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है नर्मदा नदी को। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, अंडमान और निकोबार का सर्वोच्च बिंदु कौन सा है? तो फ्रेंड्स, अंडमान और निकोबार का सर्वोच्च बिंदु है सैडल पीक। कौन सा है? सैडल पीक है अंडमान और निकोबार का सर्वोच्च बिंदु। नेक्स्ट है, अरब सागर में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स, अरब सागर में द्वीपों की कुल संख्या है 43। कितनी है फ्रेंड्स? 43 है अरब सागर में द्वीपों की कुल संख्या। नेक्स्ट है, नदी के द्वारा की जाने वाली काट छाट की क्रिया क्या कहलाती है? तो फ्रेंड्स, नदी के द्वारा की जाने वाली काट छाट की क्रिया अपरदन कहलाती है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे कम नगरीकृत राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत का सबसे कम नगरीकृत राज्य है हिमाचल प्रदेश। कौन सा है? हिमाचल प्रदेश है। नेक्स्ट है, थीन बांध किस नदी के तट पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, थीन बांध रावी नदी के तट पर पंजाब में स्थित है। नेक्स्ट है, सिक्किम और तिब्बत को कौन सा दर्रा संस्करण है? तो फ्रेंड्स, सिक्किम और तिब्बत को नाथुला और जेलेपला दर्रा संस्करण है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत के साथ सटे पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं? तो फ्रेंड्स, भारत के साथ सटे पड़ोसी देश हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। यानी फ्रेंड्स, भारत के साथ सात पड़ोसी देश लगे हुए हैं जो कि हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, इंदिरा पॉइंट का दूसरा नाम क्या है? तो फ्रेंड्स, इंदिरा पॉइंट का दूसरा नाम है पिग्मेलियन पॉइंट या पार्सन पॉइंट। क्या नाम है फ्रेंड्स? पिग्मेलियन पॉइंट या पार्सन पॉइंट इंदिरा पॉइंट का दूसरा नाम है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत चीन के मध्य सीमा रेखा को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, भारत और चीन के मध्य जो सीमा रेखा है उसे मैकमोहन रेखा कहते हैं, जिसका निर्धारण 1914 में हुआ था शिमला में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, श्रीलंका को भारत से अलग कौन करता है? तो फ्रेंड्स, श्रीलंका को भारत से अलग करता है पाक जलमंडल कच्छ और मन्नार की खाड़ी। नेक्स्ट है, चीन की सीमा से सटे भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं? तो फ्रेंड्स, चीन की सीमा से सटे भारतीय राज्य हैं कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम। कौन-कौन से फ्रेंड्स? कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम हैं। नेक्स्ट है, भारत का सबसे प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत का सबसे प्राचीनतम पर्वत है अरावली पर्वत, जो कि राजस्थान में है। भारत का सबसे प्राचीनतम पर्वत अरावली पर्वत है, जो कि राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है, नौ जलोढ़क मिट्टी मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, नौ जलोढ़क मिट्टी को कहा जाता है खादर मिट्टी। क्या कहा जाता है नौ जलोढ़क मिट्टी को? खादर मिट्टी कहा जाता है। नेक्स्ट है, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है अमरकंटक की पहाड़ियों में। कहाँ है नर्मदा नदी का उद्गम स्थल? अमरकंटक की पहाड़ियों में है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, मिनिकाय द्वीप को शेष उत्तरी द्वीपों से कौन सा जलमार्ग अलग करता है? तो फ्रेंड्स, मिनिकाय द्वीप को शेष उत्तरी द्वीपों से 9 डिग्री चैनल जलमार्ग अलग करता है। नेक्स्ट है, हिमालय, रॉकी, आल्प्स एवं एंडीज पर्वत किस प्रकार के पर्वतों के उदाहरण हैं? तो फ्रेंड्स, हिमालय, रॉकी, आल्प्स एवं एंडीज पर्वत वलित पर्वतों के उदाहरण हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इन पर्वतों का निर्माण वलन के कारण हुआ है। नेक्स्ट है, भारत में पूर्वी घाट को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, भारत में पूर्वी घाट को कोरोमंडल तट कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो फ्रेंड्स, भारत की सबसे लंबी नहर है इंदिरा गांधी नहर या राजस्थान नहर। कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर या राजस्थान नहर भारत की सबसे लंबी नहर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, लेटेराइट मिट्टी सबसे अधिक भारत के किस राज्य में पाई जाती है? तो फ्रेंड्स, लेटेराइट मिट्टी सबसे अधिक भारत के केरल राज्य में पाई जाती है। नेक्स्ट है, भारत की जलवायु कैसी है? तो फ्रेंड्स, भारत की जलवायु है उष्णकटिबंधीय मानसूनी। कौन सी जलवायु है भारत की? उष्णकटिबंधीय मानसूनी है। फ्रेंड्स, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको इसे याद रखना है कि भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, अक्टूबर नवंबर में बोई जाने वाली और मार्च अप्रैल में ली जाने वाली फसलों को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, अक्टूबर नवंबर में बोई जाने वाली और मार्च अप्रैल में काट ली जाने वाली फसलों को रबी की फसल कहते हैं। नेक्स्ट है, भारत की उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम तक लंबाई कितनी है? तो फ्रेंड्स, भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई है 3214 किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है 2933 किलोमीटर। ओके फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई 3214 किलोमीटर है और पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई 2933 किलोमीटर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन है? तो फ्रेंड्स, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है बैरन द्वीप में, जो कि अंडमान निकोबार में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, चाय की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है? तो फ्रेंड्स, चाय की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी होती है लेटेराइट मिट्टी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्य कौन-कौन से हैं? तो फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्य हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। कौन कौन से हैं फ्रेंड्स? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, द्वीपों के ऊपर किस प्रकार के वृक्षों की अधिकता होती है? तो फ्रेंड्स, द्वीपों के ऊपर नारियल के वृक्षों की अधिकता होती है। नेक्स्ट है, अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम कहाँ पर होता है? तो फ्रेंड्स, अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम होता है रुद्रप्रयाग में। कहाँ पर होता है? रुद्रप्रयाग, प्रयाग सॉरी रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम होता है। नेक्स्ट है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहा जाता है। नेक्स्ट है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो फ्रेंड्स, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला है ठाणे, जो कि महाराष्ट्र में है।
ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत के द्वीप समूह किस सागर में स्थित हैं? तो फ्रेंड्स, भारत के द्वीप समूह स्थित हैं बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर में। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश और तिब्बत को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश और तिब्बत को शिपकिला दर्रा जोड़ता है। नेक्स्ट है, बंगाल की खाड़ी में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स, बंगाल की खाड़ी में द्वीपों की कुल संख्या है 204। कितनी फ्रेंड्स? 204 है बंगाल की खाड़ी में द्वीपों की कुल संख्या। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, अफगानिस्तान की सीमा से लगने वाला एकमात्र भारतीय राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स, अफगानिस्तान की सीमा से लगने वाला एकमात्र भारतीय राज्य है जम्मू कश्मीर। कौन सा है फ्रेंड्स? जम्मू कश्मीर है। नेक्स्ट है, भारत में अधिकांशतः वर्षा किस मानसून से होती है? तो फ्रेंड्स, भारत में अधिकांशतः वर्षा होती है दक्षिण पश्चिम मानसून से। नेक्स्ट है, भारत के सबसे अधिक पूर्वी भाग में स्थित राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत के सबसे अधिक पूर्वी भाग में स्थित राज्य है अरुणाचल प्रदेश, जिसका प्राचीन नाम है नेफा। क्या नाम है फ्रेंड्स? अरुणाचल प्रदेश का प्राचीन नाम नेफा है, जो कि भारत के सबसे अधिक पूर्वी भाग में स्थित है। नेक्स्ट है, नदी द्वारा लाए गए अवसाद का जमाव जब मुहाने पर होता है तो उस निर्माण को किसका निर्माण बोलते हैं? तो फ्रेंड्स, नदी द्वारा लाए गए अवसाद का जमाव जब मुहाने पर होता है तो उसे डेल्टा बोलते हैं। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? डेल्टा बोलते हैं। नेक्स्ट है, तिब्बत और चीन में ब्रह्मपुत्र नदी को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, तिब्बत और चीन में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो कहा जाता है। क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? सांगपो कहा जाता है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, अंडमान और निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर स्थित है दक्षिण अंडमान पर। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत के मध्य से कौन सी रेखा गुजरती है? तो फ्रेंड्स, भारत के मध्य से गुजरती है कर्क रेखा। कौन सी रेखा? कर्क रेखा भारत के मध्य से गुजरती है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो फ्रेंड्स, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला है लद्दाख, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला लद्दाख है, जो कि कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट है, गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स, गंगा को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट है, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य है त्रिपुरा। कौन सा है? त्रिपुरा है, जो कि तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। नेक्स्ट है, धान, गन्ना, तिलहन, ज्वार, बाजरा, मक्का इत्यादि किस फसल के उदाहरण हैं? तो फ्रेंड्स, धान, गन्ना, तिलहन, ज्वार, बाजरा और मक्का खरीफ फसल के उदाहरण हैं। कौन सी फसल के? खरीफ की फसल के। नेक्स्ट है, बांग्लादेश की सीमा से सटे भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं? तो फ्रेंड्स, बांग्लादेश की सीमा से सटे भारतीय राज्य हैं मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय तथा पश्चिम बंगाल। यानी फ्रेंड्स, बांग्लादेश की सीमा से भारत के पांच राज्य सटे हुए हैं, जो कि हैं मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत में मैदान का प्रतिशत कितना है? तो फ्रेंड्स, भारत में मैदान का प्रतिशत है 43%। कितना है फ्रेंड्स? 43% है। नेक्स्ट है, पाकिस्तान की सीमा से सटे भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं? तो फ्रेंड्स, पाकिस्तान की सीमा से सटे भारतीय राज्य हैं गुजरात, जम्मू कश्मीर, पंजाब तथा राजस्थान। यानी फ्रेंड्स, पाकिस्तान की सीमा से भारत के चार राज्य सटे हुए हैं, जो कि हैं गुजरात, जम्मू कश्मीर, पंजाब तथा राजस्थान। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, दिल्ली तथा आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? तो फ्रेंड्स, दिल्ली तथा आगरा यमुना नदी के किनारे स्थित हैं। नेक्स्ट है, भारत में सूर्योदय सबसे बाद में कहाँ पर होता है? तो फ्रेंड्स, भारत में सूर्योदय सबसे बाद में गुजरात में होता है, लगभग दो घंटे बाद। यानी फ्रेंड्स, भारत में सूर्योदय सबसे बाद में गुजरात में होता है और कितने घंटे बाद होता है? दो घंटे बाद होता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां कौन सी हैं? तो फ्रेंड्स, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं गंगा, कावेरी, गोदावरी तथा महानदी। नेक्स्ट है, पोंग बांध किस नदी के तट पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, पोंग बांध ब्यास नदी के तट पर हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है, प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो फ्रेंड्स, प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणतम बिंदु है कन्याकुमारी से कन सॉरी कन्याकुमारी में तमिलनाडु। कौन सा है फ्रेंड्स? प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? कन्याकुमारी में है, जो कि कन्याकुमारी कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो फ्रेंड्स, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा जिला है थाडबाल मणिपुर में। कौन सा है फ्रेंड्स? थाडबाल है मणिपुर में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा जिला। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप किसके द्वारा निर्मित द्वीप है? तो फ्रेंड्स, अंडमान निकोबार द्वीप ज्वालामुखी द्वारा निर्मित द्वीप है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है वालांगू, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। कौन है फ्रेंड्स? वालांगू है, अरुणाचल प्रदेश में स्थित है भारत का सबसे पूर्वी बिंदु। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, एशिया महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो फ्रेंड्स, एशिया महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है यांगटीसी क्यांग, जो कि चीन में है। नेक्स्ट है, इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप तथा ग्रेट निकोबार द्वीप को कौन अलग करता है? तो फ्रेंड्स, इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप तथा ग्रेट निकोबार द्वीप को ग्रेट चैनल अलग करता है। नेक्स्ट है, नई दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? तो फ्रेंड्स, नई दिल्ली भारत की राजधानी सन 1912 में होर्डिंग के शासनकाल में बनी थी। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, आलू, मूंगफली, गन्ना तथा प्याज कैसी फसल का उदाहरण है? तो फ्रेंड्स, आलू गन सॉरी आलू, मूंगफली, गन्ना तथा प्याज नकदी फसल का उदाहरण है। कौन सी फसल का? नकदी फसल का। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, काली मिट्टी में प्रचुर मात्रा में मिलने वाले तत्व कौन से हैं? तो फ्रेंड्स, काली मिट्टी में प्रचुर मात्रा में मिलने वाले तत्व हैं लोहा और मैग्नीशियम। नेक्स्ट है, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट, ग्रेट निकोबार द्वीप में स्थित है। कौन है फ्रेंड्स? भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है, जो कि ग्रेट निकोबार द्वीप में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होती है? तो फ्रेंड्स, सबसे अधिक वर्षा होती है मासिनराम में, जो कि मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट है, श्री रंगपट्टनम किस नदी के किनारे स्थित है? फ्रेंड्स, यहाँ पर मानसी राम लिखा हुआ है, पर इसका जो रियल नेम है वो है मासिनराम। ओके फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होती है, तो मासिनराम में होती है, जो कि मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट है, श्री रंगपट्टनम किस नदी के किनारे स्थित है? तो फ्रेंड्स, श्री रंगपट्टनम स्थित है कावेरी नदी के तट पर। नेक्स्ट है, भारत के पश्चिम में कौन से देश हैं? तो फ्रेंड्स, भारत के पश्चिम में है पाकिस्तान एवं अरब सागर। कौन कौन से हैं? पाकिस्तान एवं अरब सागर भारत के पश्चिम में स्थित हैं। नेक्स्ट है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, नासिक गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है, काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? तो फ्रेंड्स, काली मिट्टी का दूसरा नाम है रेगुर मिट्टी या लावा मिट्टी। क्या नाम है काली मिट्टी का दूसरा? रेगुर मिट्टी या काली मिट्टी, सॉरी रेगुर मिट्टी या लावा मिट्टी। नेक्स्ट है, यू, भारत में यूरेनियम सबसे अधिक कहाँ पर पाया जाता है? तो फ्रेंड्स, भारत में यूरेनियम सबसे अधिक जादूगोड़ा झारखंड में पाया जाता है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी क्या है? तो फ्रेंड्स, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, जो कि दक्षिण अंडमान पर स्थित है। नेक्स्ट है, भारत में किस राज्य से सहतूत से रेशा प्राप्त किया जाता है? तो फ्रेंड्स, भारत में कर्नाटक राज्य से सहतूत से रेशा प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है? तो फ्रेंड्स, कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी होती है काली मिट्टी। कौन सी मिट्टी? काली मिट्टी कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी होती है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है सर क्रीक, जो कि गुजरात में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो फ्रेंड्स, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है यमुना। कौन सी है फ्रेंड्स? यमुना है गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी। नेक्स्ट है, लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो फ्रेंड्स, लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है मिनिकाय द्वीप। नेक्स्ट है, काली मिट्टी का निर्माण किस प्रकार की चट्टानों से हुआ है? तो फ्रेंड्स, काली मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से हुआ है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत में सबसे अधिक वन किस राज्य में पाए जाते हैं? तो फ्रेंड्स, भारत में सबसे अधिक वन पाए जाते हैं मध्य प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट है, भारत में कुल नगरों की संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स, भारत में कुल नगरों की संख्या है 516। कितनी फ्रेंड्स? 516 है भारत में कुल नगरों की संख्या। नेक्स्ट है, भारत पाकिस्तान के मध्य स्थित सीमा रेखा को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, भारत पाकिस्तान के मध्य स्थित सीमा रेखा को रेड क्लिफ रेखा कहते हैं, जिसका निर्धारण 1947 में हुआ था। ओके फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि भारत पाकिस्तान के मध्य जो सीमा स्थित है उसे रेड क्लिफ रेखा कहते हैं और जिसका निर्धारण 1947 में हुआ था, यानी फ्रेंड्स जब भारत आज़ाद हुआ था। नेक्स्ट है, न्यूमूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, न्यूमूर द्वीप स्थित है बंगाल की खाड़ी में। नेक्स्ट है, भारत का मानक समय कितना माना जाता है? तो फ्रेंड्स, भारत का मानक समय साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर रेखा को, जो कि इलाहाबाद के मिर्जापुर से गुजरती है, को माना जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि भारत का मानक समय साढ़े बयासी अंश जो कि पूर्वी देशांतर रेखा को, जो कि सॉरी साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर रेखा जो इलाहाबाद के मिर्जापुर से गुजरती है को माना जाता है। तो भारत का मानक समय किसे माना जाता है? साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर रेखा को। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत के उत्तर में कौन से देश हैं? तो फ्रेंड्स, भारत के उत्तर में हैं नेपाल, भूटान और चीन। कौन कौन से देश हैं भारत के उत्तर में? नेपाल, भूटान और चीन हैं। नेक्स्ट है, नर्मदा नदी की जुड़वा नदी किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, नर्मदा नदी की जुड़वा नदी ताप्ती नदी को कहा जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स ये दोनों ही नदियां अरब सागर में गिरती हैं। नेक्स्ट है, श्रीनगर को लेह से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो फ्रेंड्स, श्रीनगर को लेह से जोजिला दर्रा जोड़ता है। कौन सा दर्रा? जोजिला दर्रा। नेक्स्ट है, लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? तो फ्रेंड्स, लक्षद्वीप की राजधानी है कवराती। कौन सी फ्रेंड्स? कवराती लक्षद्वीप की राजधानी है। आपको याद रखना है कि लक्षद्वीप की राजधानी कवराती है। नेक्स्ट है, भारत का देशांतरी विस्तार क्या है? तो फ्रेंड्स, भारत का देशांतरी विस्तार है अड़सठ अंश सात मिनट से संतानवे अंश पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा किस देश से लगती है? तो फ्रेंड्स, भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा अफगानिस्तान से लगती है। नेक्स्ट है, शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कावेरी नदी पर तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट है, नेपाल की सीमा से सटे भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं? तो फ्रेंड्स, नेपाल की सीमा से सटे भारतीय राज्य हैं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल तथा सिक्किम। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, दक्षिण में इलायची पर्वत और नीलगिरी पर्वत को कौन सा दर्रा अलग करता है? तो फ्रेंड्स, दक्षिण में इलायची पर्वत और नीलगिरी पर्वत को पालघाट दर्रा अलग करता है। नेक्स्ट है, गोंडवाना कोयला क्षेत्र भारत के किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स, गोंडवाना कोयला क्षेत्र भारत के मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स, सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य है गोवा। कौन सा है फ्रेंड्स? सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य गोवा है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से पूरे विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो फ्रेंड्स, क्षेत्रफल की दृष्टि से पूरे विश्व में भारत का सातवां स्थान है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, सह्याद्री पर्वत भारत के किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स, सह्याद्री पर्वत भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? सह्याद्री पर्वत महाराष्ट्र राज्य में। नेक्स्ट है, भारत में सबसे अधिक मात्रा में तथा सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? तो वो है जलोढ़ मिट्टी। भारत में सबसे अधिक मात्रा में तथा सबसे उपयुक्त मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत के पूर्व में कौन से देश हैं? तो फ्रेंड्स, भारत के पूर्व में हैं बांग्लादेश, म्यांमार और बंगाल की खाड़ी। कौन कौन है फ्रेंड्स भारत के पूर्व में है? बांग्लादेश, म्यांमार और बंगाल की खाड़ी है। नेक्स्ट है, भारत की मानव द्वारा निर्मित सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो फ्रेंड्स, भारत की मानव द्वारा निर्मित सबसे बड़ी झील है गोविंद सागर झील, जो कि भाखड़ा नांगल बांध से निर्मित हुई है। यानी फ्रेंड्स, भारत की मानव द्वारा निर्मित सबसे बड़ी झील गोविंद सागर झील है, जो कि भाखड़ा नांगल बांध से निर्मित है। नेक्स्ट है, विंध्याचल एवं सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बीच में बहने वाली नदी कौन सी है? तो फ्रेंड्स, विंध्याचल एवं सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बीच में बहने वाली नदी है नर्मदा नदी। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है मुंबई। नेक्स्ट है, माहिम तट कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, माहिम तट स्थित है महाराष्ट्र में। कहाँ स्थित है माहिम तट? महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत का क्षेत्रफल पूरे विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो फ्रेंड्स, भारत का क्षेत्रफल पूरे विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो परसेंट है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है सिक्किम। कौन सा है फ्रेंड्स? सिक्किम है जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और दक्षिणी पहाड़ियों का मिलन स्थल क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और दक्षिणी पहाड़ियों का मिलन स्थल नीलगिरी कहलाता है। क्या कहलाता है फ्रेंड्स? नीलगिरी कहलाता है। नेक्स्ट है, सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो फ्रेंड्स, सबसे कम वर्षा होती है लेह कश्मीर में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत में अरावली पर्वत और सतपुड़ा पर्वत किस प्रकार के पर्वतों के उदाहरण हैं? तो फ्रेंड्स, भारत में अरावली पर्वत और सतपुड़ा पर्वत अवतरण उत्सव पर्वतों के उदाहरण हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची श्रेणी कौन सी है? तो फ्रेंड्स, नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची श्रेणी है दोदा बेटा। कितनी है? छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची श्रेणी दोदा बेटा है और जिसकी ऊंचाई दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, पश्चिमी घाट का अन्य नाम क्या है? तो फ्रेंड्स, पश्चिमी घाट का अन्य नाम है सह्याद्री पर्वत। क्या नाम है फ्रेंड्स? सह्याद्री नाम है। नेक्स्ट है, लाल मिट्टी का निर्माण किन टुकड़ों से हुआ है? तो फ्रेंड्स, लाल मिट्टी का निर्माण हुआ है गढ़ी और नौसिखिए के विखंडन से। किससे हुआ है फ्रेंड्स? गढ़ी और नौसिखिए के विखंडन से लाल मिट्टी का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट है, जयलेपला और नाथुला दर्रा कहाँ पर स्थित हैं? तो फ्रेंड्स, जयलेपला और नाथुला दर्रा सिक्किम में स्थित है। कहाँ स्थित है जयलेपला और नाथुला दर्रा? सिक्किम में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भोरघाट दर्रा, भोरघाट दर्रा किन किन स्थानों को चिन्हित करता है? तो फ्रेंड्स, भोरघाट दर्रा मुंबई से पुणे को चिन्हित करता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, मिनिकाय द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, मिनिकाय द्वीप स्थित है लक्षद्वीप के सबसे दक्षिणी भाग में। ओके फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि मिनिकाय द्वीप लक्षद्वीप के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित है। नेक्स्ट है, गोदावरी नदी का उद्गम स्थान कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स, गोदावरी नदी का उद्गम स्थान है नासिक के निकट त्र्यंबकम पहाड़ी पर। कहाँ पर है फ्रेंड्स? गोदावरी नदी का उद्गम नासिक के निकट त्र्यंबकम पहाड़ी पर है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे ज्योग्राफी के महत्वपूर्ण वन लाइनर क्वेश्चन। फ्रेंड्स, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इन सभी क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ना है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.